Second point, वो है कि आप पढ़ रहे हो, आपका goal क्या है, क्यों पढ़ रहे हो, आपका plan क्या है, plan of action क्या है, ये बहुत ज़रूरी है, कि what is the goal, अगर goal नहीं है, तो फिर क्या होगा, एक इंसान उस चीज़ के अंदर demotivated feel करेगा, कभी difficult times आएंगे, कभी पहाड के उपर चड़ना प पढ़ेगा, वैसे वकपर एक इंसान अपने आपको motivated नहीं रख पाएगा, क्योंकि really बता रहा हूं, जो मैंने आपसे वादा किया, क्या वादा किया, come effort में जादा results, ये तब possible है, जब वो अंदर motivation हो, और अंदर motivation नहीं है ना, तो force करके, hunter मार करके, पीछे कोई खड़ा, exam आ रहे हैं, पढ़ना पढ़ेगा, this is not really going to create results, वक्ती तोर पर भले ही कोई शक्स धक्का मार के कर ले अपने आपको, लेकिन it's not going to create results, तो goal रखना बहुत जरूरी है, आप देखोंगे कि जो लोगों का clear cut defined goal है, कि मेरा ये मकसद है, तो वो मकसद जब सामने होता है न, ऐसे लोग बहुत सारी मुश्किलों से गुजरने के लिए तयार हो जाते हैं, बहुत सारी difficulties से गुजर कर भी मनजल तक पहुँचने के लिए तयार हो जाते हैं, और ये जो कहां से पैदा होता है, ये strength कहां से आती है, ये strength पैदा होती है, जब उनके अंदर a clear goal orientation हो, मुझे ये बिसल के तोर पर किसी का goal है कि मैं डॉक्टर बनूँ, तो डॉक्टर बनूँ ये goal है या इससे आगे और भी goal होना चाहिए कि मैं डॉक्टर बनके बिसल को बिसल करना चाहता हूँ मैं लोगों को भी मदद करूं मतलब क्या होता है ना जितना बड़ा गोल होगा उतना बड़ा मोटिवेशन होगा एक इंसान के सामने ड्रीम जब होता है ना एक गोल जब वह परस्यू करता है तो वह बात ही और होती है एक परसन विजन हो किसी के पास विजन नहीं है और किसी आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है अपने केबल या DTH आपरेटर से आपलस टीवी आज ही डिमांड करें आपलस टीवी, फ्री टो एर और इंडियन रेजिस्टर चैनल है